किसान भाइयों नमस्कार, कैसे हैं आप लोग? मैं गोविंद पटेल और आप देख रहे हैं Kheti ki Pathshala यूट्यूब चैनल। आज के वीडियो में हम लोग बात करेंगे 45 HP तीन ठो ट्रैक्टर के बारे में। हम लोग आज कंपेयर करेंगे कि कौन सा ट्रैक्टर सबसे सस्ता, कौन सा अच्छा और इसमें क्या क्या स्पेसिफिकेशन है। तो तीन ठो ट्रैक्टर की मैं अगर बात करूँ तो पहला ट्रैक्टर जॉन डियर का पचास पैंतालीस डी मॉडल और दूसरा है महिंद्रा का वीवो पाँच सौ पचहत्तर डी आई और तीसरा है फार्म ट्रैक का पैंतालीस क्लासिक। तो ये तीनों के तीनों ट्रैक्टर 45 HP के मॉडल हैं और इसकी मैं इंजन स्पेसिफिकेशन की मैं अगर बात करता हूँ तो पूरा का पूरा डिटेल हम लोग देखेंगे। तो सबसे पहले हम लोग देखते हैं कि इसमें कितना सिलेंडर का यूज़ हुआ है। तो सबसे पहला है जॉन डियर का जिसमें यूज़ हुआ है तीन सिलेंडर और उसके बाद महिंद्रा जिसमें यूज़ हुआ है चार सिलेंडर और फार्म ट्रैक में यूज़ हुआ है तीन सिलेंडर। सिलेंडर के मामले में मैं अगर बात करूँ तो महिंद्रा का वीवो टॉप में है। HP की मैं अगर बात करूँ तो तीनों पैंतालीस HP के हैं और इसका जो इंजन रेटेड आरपीएम है, आरपीएम की मैं अगर बात करूँ तो जॉन डियर में 2100 आरपीएम है और महिंद्रा में 2000 आरपीएम है और फार्म ट्रैक में 1850 आरपीएम है। तो आरपीएम के मामले में जॉन डियर ठीक है। इसके बाद हम लोग बात करते हैं कि इंजन को कूलिंग करने के लिए क्या यूज़ हुआ है। तो जॉन डियर की मैं अगर बात करूँ तो इसमें कूलेंट का यूज़ हुआ है कूलिंग करने के लिए और महिंद्रा में मैं अगर बात करूँ तो इसमें लिक्विड कूल्ड का यूज़ हुआ है और फार्म ट्रैक की मैं बात करूँ तो इसमें फोर्स एयर बाथ हुआ है, ये एयर के थ्रू कूल होता है। अब हम लोग बात करते हैं इसकी ट्रांसमिशन की। तो ट्रांसमिशन की मैं अगर बात करूँ, ट्रांसमिशन कहने का मतलब जो गियर की जो शिफ्टिंग होती है, जॉन डियर की मैं अगर बात करूँ तो इसमें है कॉलर शिफ्टिंग है और अगर मैं महिंद्रा की बात करूँ तो उसमें फुल कॉन्सोनेंट मेंस है और फार्म ट्रैक की मैं अगर बात करूँ तो consonant mains with centre shifting है। तो कॉलर शिफ्टिंग थोड़ा अभी एडवांस है, कॉलर शिफ्टिंग का सही रहता है, इसमें गियर ज़्यादा फंसने की दिक्कत नहीं आती है, तो इसमें भी जॉन डियर अभी ठीक है। क्लच की मैं अगर बात करूँ तो इसमें सिंगल डुअल दोनों को जॉन डियर में और महिंद्रा में भी आपको ड्राई टाइप सिंगल डुअल दोनों मिलेगा, ये ड्राई टाइप रहेंगे जो महिंद्रा के हैं। और फार्म ट्रैक की मैं अगर बात करूँ तो इसमें डुअल क्लच का ऑप्शन है। अब हम लोग बात करते हैं इसकी गियर बॉक्स की। गियर बॉक्स की मैं अगर बात करूँ तो इसमें आठ फारवर्ड तथा फोर रिवर्स है इसमें। महिंद्रा में बारह ठो फॉरवर्ड और तीन ठो रिवर्स और फार्म ट्रैक में आठ फॉरवर्ड और दो रिवर्स। मैं अगर इसकी फॉरवर्ड स्पीड की मैं बात करूँ तो फॉरवर्ड स्पीड की मैं अगर बात करूँ तो इस जॉन डियर में तीस पॉइंट बयानवे किलोमीटर पर आवर है और महिंद्रा में तीस पॉइंट इकसठ किलोमीटर पर आवर है और फार्म ट्रैक में उनतीस पॉइंट पाँच किलोमीटर पर आवर है। इसके अंदर साथ साथ मैं अगर ब्रेक की बात करूँ तो ब्रेक की मैं अगर बात करूँ तो इसमें ऑयल इमर्सन डिस्क ब्रेक लगा है जॉन डियर में। महिंद्रा में ऑयल इमर्सन ब्रेक है, उसमें डिस्क ब्रेक का ऑप्शन नहीं है। और फार्म ट्रैक में multi plate oil immersion disc brake. इसके बाद हम लोग इसकी लिफ्टिंग कैपेसिटी की बात करते हैं, मतलब जो इसके हाइड्रोलिक पीछे जो इस हम लोग इसमें कल्टीवेटर का लगाते हैं उसकी लिफ्टिंग कैपेसिटी की मैं अगर बात करूँ, जॉन डियर में 1600 केजी तक लिफ्टिंग कैपेसिटी है, महिंद्रा में आपको 1500 केजी तक लिफ्टिंग कैपेसिटी मिलेगी और फार्म ट्रैक में, में आपको 1800 केजी तक लिफ्टिंग कैपेसिटी मिलेगी। तो लिफ्टिंग कैपेसिटी के मामले में फार्म ट्रैक आगे। इसके बाद मैं इसमें बात करता हूँ स्टेयरिंग की। स्टेयरिंग तो जॉन डियर में पावर स्टेयरिंग है, महिंद्रा में भी पावर स्टीयरिंग है और जो फार्म ट्रैक का क्लासिक मॉडल है उसमें पावर स्टीयरिंग प्लस मैकेनिकल दोनों का ऑप्शन दिया है। फार्म ट्रैक की मैं आपको बता दूं एक 45 HP का और एक दूसरा भी मॉडल होता है, हालांकि हम लोग अभी 45 मतलब क्लासिक का भी कर रहे हैं। इसके बाद हम लोग बात करते हैं इसकी फ्यूल टैंक कैपेसिटी कितना है। फ्यूल टैंक कैपेसिटी की मैं अगर बात करूँ तो तीनों का साठ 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 लीटर का इसकी कैपेसिटी है। अब ना हम लोग बात करते हैं कि इसका वजन कितना है, कौन सा ट्रैक्टर का कितना वजन है। तो सबसे पहले बात करते हैं जॉन डियर की, तो ये 1810 के जी है। और महिंद्रा की मैं अगर बात करूँ तो 2020 के जी है। और फार्म ट्रैक की मैं अगर बात करूँ तो वो अट्ठारह सौ पैंसठ के जी इसका वेट है। वेट में सबसे ज़्यादा महिंद्रा है, उसके बाद फार्म ट्रैक है और उसके बाद जॉन डियर। इसके बाद मैं अगर इसकी बात करता हूँ वारंटी की, वारंटी की मैं अगर बात करूँ तो जॉन डियर में आपको 2000 से लेकर 3000 घंटे कहने का मतलब 2 से 3 साल की वारंटी मिलेगी। महिंद्रा में आपको 2000 घंटे कहने का 2 साल की गारंटी और फार्म ट्रैक में भी 2000 घंटे यानी कि 2 साल की वारंटी मिलेगी। तो कुल मिला के वारंटी की मैं अगर बात करूँ तो जॉन डियर में आपको 1 साल की वारंटी आपको ज़्यादा मिल रहा है। इसके बाद हम लोग बात करते हैं इसकी प्राइस की। जॉन डियर ट्रैक्टर की जो प्राइस है वो पड़ रही है आपको छः लाख और साठ हज़ार लगभग पड़ रही है, छः पॉइंट छः लाख लगभग पड़ रही है प्राइस। और अगर मैं महिंद्रा की बात करूं तो महिंद्रा का पड़ रहा है छः पॉइंट अट्ठाईस लाख पड़ रहा है। मैं अगर फार्म ट्रैक की बात करूं तो लगभग लाख रुपए के आसपास मिल रहा है। ये जो प्राइस है ये डिफरेंट डिफरेंट सिटी में अलग अलग हो सकते हैं। ये लगभग अप्रॉक्स है जो दिल्ली के जो प्राइस है उसी बेस पे मैं आपको बताया हूँ। और इसमें से मैं अगर बात करूँ सबसे अच्छे ट्रैक्टर की तो भाई मेरे हिसाब से जॉन डियर का ठीक है, कुछ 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 अच्छे महिंद्रा में भी हैं, कुछ कुछ अच्छे फार्म ट्रैक में भी हैं। तो जो भी चीज़ आपको अच्छा लगता है उस हिसाब से आप इस ट्रैक्टर को परचेस कर सकते हैं। तो फिर इससे संबंधित कुछ भी आपके सवाल तथा सुझाव तो प्लीज़ नीचे कमेंट करिएगा। वीडियो अच्छा लगा तो आप लाइक कर दीजिएगा, अगर आपने है तो हमारे चैनल को कर दीजिएगा सब्सक्राइब तथा उसके बगल में घंटी को करिएगा प्रेस, जिससे कि जब भी खेती से संबंधित नया वीडियो डले तो सबसे पहले नोटिफिकेशन। तो जी वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। जय भारत, जय हिंद।